रिजर्वेशन पॉलिसी को एक बार फिर से रिव्यू किया जाएगा और जो इनजस्टिस या इम्बैलेंस हुआ है, उसे ठीक किया जाएगा। यह कहना है जम्मू कश्मीर National Conference का। आज जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव का दूसरा दौर चल रहा है और इसी बीच भारतीय जनता पार्टी के जो कंटेस्टेंट्स हैं, उन्होंने एनसी के मैनिफेस्टो पर कुछ सवाल उठाए हैं। उनका कहना है कि जम्मू कश्मीर National Conference के मैनिफेस्टो में लिखा है कि वो रिजर्वेशंस को फिर से रिव्यू करेंगे और इसका मतलब उन्हें बताना होगा। भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार में जो ट्राइब्स, पहाड़ीज, बैकवर्ड कम्युनिटीज थी, उन्हें रिजर्वेशन दिया गया था। पर अब जेकेएनसी अपने मैनिफेस्टो में ये कह रही है कि अगर वो सत्ता में आती है तो वो फिर से रिजर्वेशन पॉलिसी को रिव्यू करेगी। साथ ही में वो कहते हैं कि अगर National Conference और कांग्रेस का अलायंस सत्ता में आता है तो इससे एससी, एसटी, पहाड़ी और बैकवर्ड कम्युनिटीज की जो रिजर्वेशंस हैं उन पर खतरा आ सकता है। साथ ही में वो कहते हैं कि आर्टिकल 370 के हटने का सबसे ज्यादा फायदा वाल्मीकि समाज के लोगों को हुआ है। इन लोगों को आज से लगभग छह दशक पहले पंजाब से जम्मू लाया गया था सैनिटेशन वर्क के लिए। पहले उनके पास बेसिक राइट्स भी नहीं थे, जैसे वो जम्मू कश्मीर में जमीन नहीं खरीद सकते थे, हायर एजुकेशन नहीं प्राप्त कर सकते थे, वोट नहीं डाल सकते थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ये कहती है कि जब से आर्टिकल 370 को हटाया गया है, तब से ये सब बेसिक राइट्स वाल्मीकि समाज को मिल रहे हैं और ये सब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हुआ है। तो आप लोग भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें।